स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से। तो जैसा कि हमने बहुत सारे टॉपिक को कवर किया है और अब हम यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ को देखने वाले हैं और वो ये है कि शायद जैसा कि आप सभी लोग यहाँ पे रेगुलर जुड़े हुए हैं, बट आप लोगों में एक क्वेरी होती है या एक दिमाग में होता है कि पता नहीं क्या सर पढ़ा रहे हैं, एग्जाम एग्जाम में आता भी है कि नहीं आता है Biosynthetic Pathways, जो कि मैं इस समय क्या कर रहा हूँ, मैं इस समय बायोसिंथेटिक पाथवे स्टार्ट किया हूँ, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, बट वही बात है कि थोड़ा सा आपको दिखाना पड़ता है, ठीक है। तो इस लेक्चर में मैं पर्टिकुलर क्वेश्चंस जो आए हुए रिसेंट में हैं उनको मैं डिस्कस करूँगा, ताकि आपके लिए क्या हो सके, जो मेरे कुछ लेक्चर्स अगर आपने इस चैनल को फॉलो कर रखा होगा तो मैं बीच-बीच में कुछ टॉपिक या कुछ बातें या कुछ चीज़ें ऐसे बताता हूँ जो आपके लिए क्या होता है, आई ओपनर होता है, ठीक है। तो ये लेक्चर आपका आई ओपनर की सीरीज में आएगा, ठीक है। और आपको कुछ मैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन दिखाऊँगा और आपको ये समझाऊँगा कि आप कितने इंपॉर्टेंट टॉपिक को मैं यहाँ पे कवर कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप उस टॉपिक को बहुत ही अच्छे से कवर करिए, ठीक है। अनटिल एंड अनलेस अगर आपकी, मतलब मैं क्या ही कहूँ कि अगर बहुत ही वर्स्ट कंडीशन होगी तभी वो क्वेश्चंस नहीं आएँगे, बट आपको कहीं ना कहीं एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इस वजह से मैं यहाँ पे आपको क्वेश्चंस पेपर डिस्कशन के पार्ट के ऊपर ले चलता हूँ, जहाँ पे आपको कुछ क्वेश्चंस मैं दिखाता हूँ जो रिसेंट में इन्हीं सबसे पूछे गए हैं, जो अभी हमने पेपर पढ़ा है, ठीक है, टॉपिक्स को पढ़ा है। तो जैसा कि अभी आपने मेरे पिछले लेक्चर जो कि मैंने कल कोलेजन का अपलोड किया था, तो ये जो क्वेश्चन है, ये आपका क्वेश्चन जो आया हुआ है वो इसी साल DBT 2022 का ये क्वेश्चन है, ये आप जाके देखिएगा, ठीक है। तो सिंपल सी बात है कि कंपटीशन का लेवल हाई है, तो आपसे सीधा क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। आपसे जो कि मैंने अगर किसी भी क्वेश्चन पेपर का अगर आपने डिस्कशन देखा होगा मेरा, तो मैं हर बार आपको यही बोलता हूँ कि जो एग्जामिनर है वो बहुत ही चतुर चालाक है, तो वो क्या करेंगे, पहले आपका टाइम वेस्ट करने के लिए अच्छी सी स्टोरी बना के देंगे, लेकिन अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो क्या करेंगे, आप उस क्वेश्चन को आसानी से लगा सकते हैं, राइट। तो इस क्वेश्चन को अब यहाँ पे हम समझते हैं। तो जैसे कि इन्होंने एक कहानी बनाई और उन्होंने कहा कि 15 से 30% जो कोलेजन के रेसिड्यू होते हैं उसमें 4 हाइड्रोक्सी प्रोलीन पाया जाता है। इसमें तो कोई संशय नहीं था, हमने क्या जाना था, हमने ग्लाइसिन जाना था और 2 अमाइनो एसिड और होते हैं जो कि आपके प्रोलीन होते हैं, और एक क्या होता है आपका हाइड्रोक्सी प्रोलीन होता है। यही तो मैंने बताया था, जिसमें ग्लाइसिन आपका 1/3 होता है यानी कि 33% होता है, रिमेनिंग आपके बाकी चीजें होती हैं। तो वो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे हो गया। फिर इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट प्लान किया कि when rats are fed with carbon 14 से लेबल्ड कर दिया गया, जिसमें हाइड्रोक्सी प्रोलीन को किया गया। The collagen produced by them is a not radioactive, मतलब इन्होंने हाइड्रोक्सी प्रोलीन को जब इन्होंने लेबल्ड किया और तब देखा कि कोलेजन जो है वो रेडियो एक्टिव नहीं है, लेकिन जब उन्होंने फेड किया विद कार्बन 14 को प्रोलीन के साथ लेबल किया, तब इन्होंने पाया कि जो कोलेजन प्रोड्यूस हो रहे हैं वो क्या है, वो रेडियो एक्टिव है, ठीक है। तो इसका कारण क्या कारण हो सकता है? तो आप अगर इस पूरे स्टोरी को अगर आपने पढ़ा होगा कोलेजन को, जैसा कि इन्होंने बहुत सारे ऑप्शन दिए हुए हैं कि हाइड्रोक्सी प्रोलीन जो है वो क्या इसेंशियल अमाइनो एसिड है रैट में। तो खैर इतना देखिए, अगर आप कॉमन सेंस भी लगाएंगे तो अमाइनो एसिड ऐसे कभी आपने नहीं पढ़ा होगा कि, कि मतलब रैट वगैरह में बदल जाएंगे या किसी स्पीसीज में बदल जाएंगे। तो ये ऑप्शन आपका नहीं होगा। Free hydroxy proline is dehydroxylated to form proline in the rat, तो ये सब स्टोरी तो नहीं होती है। बाकी proline residue are hydroxylated once they are incorporated in the collagen in the rat. तो यहाँ पे जो स्टोरी अप्लाई हुई है वो क्या हुई है, क्योंकि कोलेजन जो मॉलिक्यूल था वो प्रोलीन के साथ जब उन्होंने किया तब उनको रेडियो एक्टिव मिला। क्यों रेडियो एक्टिव मिला? क्योंकि प्रोलीन का जो रेडियो रे, रेसिड्यू था वो हाइड्रोक्सिलेटेड होकर क्या बना रहा था, once they are incorporated into the into the collagen in the rat. तो यही तो स्टोरी होती थी कि प्रोलीन रेसिड्यू का क्या होता था, हाइड्रोक्सिलेशन ही तो होता था। सिस्टम में हाइड्रोक्सी प्रोलीन कहाँ होता है हमारा, ठीक है, सिस्टम में हमारे पास हाइड्रोक्सी प्रोलीन कहाँ होता है, हमारे पास तो प्रोलीन होता था जिसको हाइड्रोक्सी प्रोलीन में कन्वर्ट कर रहा था आपके जो सिस्टम में एंजाइम थे जो हमने पढ़ा। तो यहीं से आपको इस चीज को कैच करना था कि यही इसका आंसर है कि प्रोलीन रेसिड्यू जो होते हैं वो हाइड्रोक्सिलेटेड होते हैं जब उनका इनकॉर्पोरेशन होता है कोलेजन की बायोसिंथेसिस में। और free carbon 14 label hydroxy proline जे डिग्रेड, तो ऐसा सब कुछ नहीं होता है। तो खैर अगर आपको थोड़ा सा इन्होंने घुमाया जरूर है, बट अगर आपको इसकी बायोसिंथेसिस पता होगी तो आप ये क्वेश्चन आसानी से कर लेंगे। और कैसे कर लेंगे, क्योंकि आपने ये तो पढ़ा था ना कि मतलब प्रोलीन तो सिस्टम में है, आप हाइड्रोक्सी प्रोलीन को क्यों डिहाइड्रोक्सिलेटेड करोगे, उल्टा प्रोसेस थोड़े जाओगे। हम तो सीधा प्रोसेस पढ़े थे कि भैया प्रोलीन को क्या कर रहे थे, हाइड्रोक्सी प्रोलीन में कन्वर्ट कर रहे थे। तो वही कॉन्सेप्ट को उठाना है और इसमें आपको चपका देना है, ठीक है। तो इस वजह से इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो थर्ड होगा, ठीक है। तो ये आपको एक क्वेश्चन जो डीबीटी 2022 में पूछा गया कोलेजन के लिए, जो मैंने आपको लेक्चर पढ़ाया, मैंने क्यों पढ़ाया, इसीलिए पढ़ाया क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये सब चीजें आपको दिखाना बहुत आवश्यक है। इसके अलावा जो हमने कोलेस्ट्रॉल की बायोसिंथेसिस पढ़ा, ये क्वेश्चन जो है ये डीबीटी 2019 का क्वेश्चन है, ठीक है। मैं बार-बार आपसे कहता हूं कि इसको क्यों इंपॉर्टेंट है ये सारी चीजें, जहां पे एरर चांसेस बहुत कम होते हैं अगर आपको ये क्वेश्चन सीधा याद होगा, ठीक है। तो जैसा कि यहाँ पे पूछा गया है स्टैटिन क्या इनहिबिट करता है, तो स्टैटिन जो होता है वो कोलेस्ट्रॉल का इनहिबिटर होता है। बाकी जैसे ही ये क्वेश्चन आप देखिए तो ये तरीका भी याद रखिए, ऐसा नहीं है कि आपको स्टैटिन आपने देखा आपने कोलेस्ट्रॉल लगा दिया, ठीक है, एग्जाम में लगा के आगे बढ़ जाओ, लेकिन अगर आज अभी तुम इस पल इसको सॉल्व कर रहे हो तो तुमको बहुत सारी चीजें रिकॉल आ जानी चाहिए। जैसे प्रोस्टाग्लैंडिन का रिलेशन किससे था, पेन से था, ये याद आ जाए। सीरोटोनिन आपका वॉसो क्या था, वासोकॉन्स्ट्रिक्टर था, ल्यूकोट्राइन जो था वो हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन में इन्वॉल्व होगा, कोलेस्ट्रॉल था, इसके अलावा स्टैटिन में ये आपका लीवोस्टैटिन था। अगर इस तरीके से दे दिया, किससे आइसोलेट करते हो, फंगस से करते हो, किस फंगस से करते हो भैया, अगर इतना ही याद रखोगे ना तो बहुत क्वेश्चन आने वाले हैं। मेनास्कस परप्यूसस से इसको आइसोलेट करते हैं, ठीक है। इसके अलावा ये क्या करता है, तो ये एचएमजी को एंजाइम है जो होता है एंजाइम रिडक्टेज, इसको इनहिबिट करता है। कैसे इनहिबिट करता है, कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन करता है, ठीक है। तो ये इतनी इन्फॉर्मेशन आप याद रखिएगा, इसी से इर्द गिर्द होते हुए अगर आप ये क्वेश्चन सॉल्व करोगे, आप बाकी और पेपर भी देखिएगा, आपको कहीं ना कहीं ऐसे क्वेश्चन जरूर मिलेंगे, ठीक है। इसके बाद एक क्वेश्चन ये डीबीटी का क्वेश्चन है जो कि 2020 में पूछा गया था, कि जो कि अगर आज आपने, मैंने अभी थोड़ी देर पहले लेक्चर अपलोड कर दिया है हीमोग्लोबिन का, तो वहां पे मैंने इस पूरे लेक्चर में मैंने जिक्र करते हुए एक मायोग्लोबिन का नाम लिया है। मायोग्लोबिन को मैंने क्या बताया है, अगर आप उसमें देखेंगे मैंने टर्सरी स्ट्रक्चर का एग्जाम्पल बताया है उस, उस मतलब लेक्चर में, और वही क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है कि which one of the following does not have a quaternary structure, किसका नहीं होता है। तो हीमोग्लोबिन जो होता है इसमें दो अल्फा दो बीटा चैन होती है, जो कि हमने अभी लेक्चर में देख लिया है। ये क्वाटनरी का एग्जाम्पल होता है। आरएनए पॉलीमरेज ये भी आप जानते हैं जो कि होलो एंजाइम होता है, ठीक है। और इसके अलावा कोलेजन जो होता है ये भी आपका क्वाटनरी स्ट्रक्चर का फॉर्म में होता है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपके लिए हो गई है। इसके अलावा जो हम अब यहाँ पर जो हम फर्दर चीजों को देखने वाले हैं वो कुछ और रिएक्शन है। ये एक क्वेश्चन और है, ये आपका कोलेजन जैसा कि मैंने आपको दिखाया डीबीटी 2022 में पूछा गया, और ये क्वेश्चन जो है ये डीबीटी का पूछा गया है 2021 में पूछा गया है। तो ये कितना फेवरेट टॉपिक है ये आप समझ सकते हैं। तो मैंने ऐसे वैसे आपको नहीं पढ़ा दिया कि आप सोचो कि अरे ये पता नहीं क्या कोलेजन वोलेजन पढ़ा रहे हैं। कोलेजन वोलेजन मैं ऐसे नहीं पढ़ा रहा हूँ, किसी मतलब से पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। बाकी अगर भाई हो सकता है कोई एक एक्सेप्शनल केस हो जाए कि आप पर्टिकुलर एग्जाम देने जाओ ना आए, अलग बात है, बट ये कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक है बस आप इसके महत्व को समझिए। यहाँ पर क्या करना था, यहाँ तो घुमाया भी नहीं था, बस सीधा क्वेश्चन आपसे पूछा था कि which one of the following is not a characteristic of the collagen fibre का क्या कैरेक्टरिस्टिक नहीं है। तो क्या चीज हमको ढूंढना है कि नहीं हमको देखना है। तो अगर आप इन सारे स्टेटमेंट को पढ़ो तो जब आप कोलेजन की सिंथेसिस पढ़े थे तो ये तो हमने पढ़ा था ना, it is the main component of skin, bone, tendon, teeth, इसमें तो कोई कंफ्यूजन नहीं था, ये बात तो सत्य है, तो यानी कि ये ट्रू हो गया। इसके बाद the core of the triple stranded helix is a populated with glycine residue. Glycine भी हमने समझा उस बुक से कि ग्लाइसिन क्यों इनकॉर्पोरेट हो रहा था, क्योंकि ये स्मॉलेस्ट अमाइनो एसिड है जो उसके पॉकेट में फिट हो रहा था, तो ये स्टेटमेंट भी ट्रू हो गया। इसके बाद it is a fibrous protein with alpha helical coiled coil structure, ये भी तो वहां पे हमने देखा, क्यों देखा, क्योंकि जब वहां पे हमने कंपैरिजन किया कि नॉर्मल अल्फा हेलिक्स में 3.6 होता है लेकिन कोलेजन में 3.3 टर्न्स होते हैं, तो ये बात यहाँ पे ट्रू हो गया। जब इतनी बातें ट्रू हो गई तो यानी कि नीचे वाला ये फॉल्स है। अब ये फॉल्स क्यों है इसको भी समझ लो। Each of the strand is independently stable. Strand की बात कर रहा है कि ये independently stable due to the presence of hydrogen bond. तो हाइड्रोजन बॉन्ड मैंने बताया है कि स्टेबिलिटी के लिए है, लेकिन एक स्ट्रैंड जो ये आपका ट्रिपलेट कोलेजन है, मान लो इस तरीके से जो आपका ये ट्रिपल हेलिक्स है, तो ये दो हेलिक्स जो है वो आपस में स्टेबिलिटी जो है वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग है या तो फिर इनके में क्रॉस लिंकिंग वाली स्टोरी है। लेकिन यहाँ पे इन्होंने गलती क्या की है, इन्होंने जो ये कह दिया ईच ऑफ the strand, ठीक है, तो ईच ऑफ the strand कह के इन्होंने गलती कर दिया कि एक स्ट्रैंड थोड़े ना हाइड्रोजन बॉन्डिंग से स्टेबल हो गया भाई, हाइड्रोजन बॉन्ड भी बनाएगा तो वो उसको कुछ ना कुछ तो चाहिए। और खैर यहाँ पे तीन स्टेटमेंट तो जबरदस्त ट्रू है, तो ये जो होगा इसके कंपैरिजन में ये फॉल्स होगा और वो फॉल्स है भी, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। इसके बाद आप एक क्वेश्चन यहाँ पे और देख सकते हैं, ये थोड़ा सा आप देख लीजिएगा, ये सी एस I R में पूछा गया है, जो हमने बायोसिंथेटिक पाथवे पढ़ा उन्होंने पूछा कि आपको मैचिंग लगाना था। तो जैसे कि आपका यहाँ पे पहला दिया हुआ है biosynthesis of the two basic five carbon unit, तो पांच कार्बन यूनिट कौन था, एच एम जी कोएंजाइम ए था। एच एम जी कोएंजाइम ए, जो भाई मुझसे गलती हो गई थी, मैंने इसको कमेंट सेक्शन में लिखा भी था कि भैया मैंने इसको छह कार्बन बोल दिया है, तो लेकिन ये क्या है, ये पांच कार्बन है। तो पांच कार्बन की जो सिंथेसिस हो रही थी वो कौन था, एच एम जी कोएंजाइम ए था। तो एच एम जी कोएंजाइम ए को बनाएगा कौन, H M G coenzyme A synthase बनाएगा। तो ए को क्या मिला दो, तीन से मिला दो, ठीक है। अब सबसे पहले ऐसे क्वेश्चंस को देखने के लिए आप देखो किस ऑप्शन में दिया है, तो एक ही ऑप्शन में दिया है, तो यहाँ पर तो आपका पूरा खेल ही खत्म हो गया। लेकिन आगे भी देख लो, रिपीटिटिव एडिशन ऑफ कार्बन पांच यूनिट जो बन रहे थे वो प्रेनाइल कर रहा था, चौथे से मिला दो, formation of the basic terpenoid skeleton terpene synthase जो होगा वो करेगा, और मॉडिफिकेशन के लिए हमेशा पी फोर फिफ्टी एंजाइम होता था, यही तो करता था जब कोलेस्ट्रॉल की बायोसिंथेसिस हो गई थी या उसके ऊपर जब आपका प्रोजेस्ट्रॉन और पोजिनोल बना तो पी फोर फिफ्टी ही कार्य कर रहा था। तो ये क्वेश्चन जो है ये आपका सी एस I R का क्वेश्चन है भैया, दो हज़ार बाईस का क्वेश्चन है, मतलब इसी साल का क्वेश्चन है, शिफ्ट टू में जो पेपर हुआ था ये उसमें पूछा गया था, ठीक है। तो कितना इंपॉर्टेंट पार्ट आप पढ़ रहे हैं और कितने क्वेश्चंस एग्जाम में आए हैं, तो आप यहाँ से इसको देख सकते हैं। इसके बाद एक क्वेश्चन मैंने और उठाया है, ये भी आपका सी एस I R का क्वेश्चन है, जो कि दो हज़ार बाईस के शिफ्ट टू में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। फिर मतलब क्वेश्चंस ऐसे देखने पड़ते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा था, consider the following statement, coenzyme B twelve is a organometallic compound. तो ये मैंने आपको दिखाया था ना लेलिंजर में, कोएंजाइम बी ट्वेल्व यानी कि कोएंजाइम को इन्होंने बोल दिया, यानी कि विटामिन्स क्या होते हैं, एज अ कोएंजाइम का काम करते हैं। अगर यहाँ पे विटामिन लिख दिया है, ठीक है, या कोएंजाइम कह दिया, तो बात तो एक ही है, क्योंकि विटामिन जो होते हैं वो कोएंजाइम का कार्य करते हैं। और या भैया अगर तुमको विटामिन बी ट्वेल्व ही दिख गया तो बी ट्वेल्व क्या ऑर्गेनोमेटेलिक नहीं था? यहाँ पे कौन सा एलिमेंट था, कोबाल्ट था। कोबाल्ट कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट में था, तीन ऑक्सीडेशन स्टेट में था। हो सकता है अगली बार आपसे यही क्वेश्चन पूछा जाए एग्जाम में, ठीक है। तो एक ये हमको पता चल गया ये क्या है, ट्रू है। आपको बताना क्या है, कौन सा एक विकल्प सभी सही कथनों को दर्शाता है, मतलब कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट है। तो जब इस ऑप्शन को देखोगे तो एक तो केवल ए में ही दिया गया है ना, तो ये इतनी इंफॉर्मेशन से आपका ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया, ठीक है। इसीलिए मैं कहता हूं कि सीएसआईआर के क्वेश्चन में जरूरी नहीं है कि आपको सब कुछ आए, आपको बस अपने इन्फॉर्मेशन पे भरोसा रखना, बाकी जो इसमें रिमेनिंग इन्फॉर्मेशन है वो भी कोई बहुत हाई फाई नहीं है। अब जैसे डी क्या है, enzyme catalyse biochemical reaction by lowering the energy of the transition state, तो ये भी सही बात है, एक्टिवेशन एनर्जी को क्या करता है एंजाइम, कम करता है। इसके अलावा जो एफिनिटी बायोटीन और एविडिन, ये मैं आपको बाद में पढ़ाऊंगा, शायद आपने पढ़ा भी होगा कि सबसे ज्यादा एफिनिटी होती है वो बायोटीन और एविडिन की होती है, ठीक है। ये बायोकेमिस्ट्री में देखा जाता है कि जो एंजाइम और इस तरीके से जो एफिनिटी का केस आता है उसमें बायोटिन एविडिन की सबसे ज्यादा होती है, और पीएलपी जो होते हैं वो कोफैक्टर का काम करते हैं फॉर अमाइनो ट्रांसफरेज रिएक्शन के लिए। तो यहाँ पे आपको क्या हुआ, दो क्वेश्चन यहाँ पे मिल गया है। इसके अलावा एक क्वेश्चन जो अभी मैंने रिसेंट में आरबीसी का अपलोड किया हीमोग्लोबिन का, ठीक है, ये भी आपका सीएसआईआर शिफ्ट टू, ठीक है, शिफ्ट टू और यही 2022 का क्वेश्चन है, ठीक है। अब इसको देख लो, इसमें पूछ क्या रहा है, amount of the haemoglobin is blood is one of the important health marker. Following statement आपको दिया गया है, जब हीमोग्लोबिन का डिग्रेडेशन होता है when older RBC destroy की जाती है टिश्यू मैक्रोफेज के द्वारा, तो ये भी आपको पता चल गया, ये एक एडिशनल इंफॉर्मेशन थी जो हमारे लेक्चर में नहीं था, राइट। लेकिन उसके अलावा तो कोई गलत बात नहीं दी गई है। आपको क्या करना है, सबसे पहले करेक्ट कॉम्बिनेशन को देखना है, ठीक है। अब करेक्ट कॉम्बिनेशन को पढ़ना है तो सबसे पहले आप देखिए, तो globin protein of the haemoglobin जो स्प्लिट ऑफ होता है और हीम को कन्वर्ट किया जाता है बिलीरुबिन में, तो ये तो गलत बात हो गई ना। सबसे पहले मैंने अपने लेक्चर में क्या बताया, सबसे पहले बिलीरुबिन बनता है, ठीक है, बिलीरुबिन पहले बनता है रेप्टाइल, बर्ड्स, मैमल, इन सब चीजों में, और वही पाथवे फॉलो होता है लगभग हर जगह। लेकिन हमारे केस में क्या होता है कि हम पहले बिलीरुबिन को बिलीरुबिन में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है, हम करते हैं ना, तो लेकिन सिस्टम ने तो पहले बिलीरुबिन को बनाया, तो क्या होगा, globin protein of the haemoglobin को स्प्लिट ऑफ कर दिया जाएगा और haem is converted first to biliverdin, ठीक है, by the action of the haem oxygenase. समझ में आई की बात की नहीं समझ में आई? कहने का मतलब है कि सबसे पहले तो बिलीरुबिन बना था ना, बिलीरुबिन पहले बना, तो बिलीरुबिन कैसे बन गया? तो ये ऑप्शन क्या हो गया, फॉल्स हो गया, ये ट्रू हो गया। तो आपको बी यहाँ पे दिख रहा है, बी यहाँ पे दिख रहा है, अब सी और डी में देखना है। तो कार्बन मोनोऑक्साइड फॉर्म्ड होता है कि नाइट्रिक ऑक्साइड होता है, तो ये आप देखेंगे जब आप, आप उस फिगर में, मैं आपको दिखा देता हूं, तो कार्बन मोनोऑक्साइड बनता है, तो इस वजह से जो ऑप्शन होगा वो बी और सी होगा। हालांकि मैं यहाँ पे इसको आपको क्लियर दिखा देता हूँ, तो अगर आप इसको देखना चाहें तो जैसा कि मैंने इसको पीडीएफ में खोल रखा है, ठीक है, ये बुक थी जो ये पाथवे था जो मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया है, उसमें अगर आप इस पाथवे में जब ये रिएक्शन हो रही है तो ये देखिए हीम से पहले क्या बना, बिलिविडीन बना, और बिलिविडीन बनने के समय ये क्या हुआ, कार्बन मोनोऑक्साइड जो है वो रिलीज हुई है। तो ये इसका एक्सप्लेनेशन है जो आप देख सकते हैं कि कितनी इंपॉर्टेंट वो इंस्टेंट नोट्स की बुक भी है, ठीक है। तो जो चीज़ मेरे मतलब लक्ष्य जेआरएफ चैनल पे उपलब्ध है, जिससे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसको हल्के में कतई मत लेना, ठीक है। और खुद से भी पढ़ते रहो, ऐसा नहीं कि जो चैप्टर मैं पढ़ा रहा हूँ उसी को पढ़ो। अगर आपका थोड़ा सा भी कॉन्सेप्ट क्लियर है, अगर आप रिपीटर्स हैं तो आप उन चीज़ों को रिकॉल करते रहिए, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही अच्छी बुक है, ठीक है। तो क्या हो गया, कार्बन मोनोऑक्साइड यहाँ से निकलता है और सबसे पहले क्या बनता है, बिलिविडीन बनता है। तो बी और सी जो होगा ये इसका करेक्ट ऑप्शन होगा, ठीक है। तो ये हो गया इन्फॉर्मेशन। तो ये आप यहाँ से समझ सकते हैं, जैसे कि अभी मैंने आपको जो दिखाया, एक क्वेश्चन ये, एक क्वेश्चन ये और एक क्वेश्चन ये, तीन क्वेश्चन जो है, ठीक है। अगर मैं सीधा-सीधा बात करूं कि तीन क्वेश्चन आपको चार नंबर में, चार नंबर होता है सीएसआईआर का जो सेक्शन सी आता है, चार नंबर में तीन क्वेश्चन आपको मिले हैं सीएसआईआर में, वो भी 2022 के पेपर में, ठीक है। यानी कि चार को तीन से मल्टीप्लाई कर दो, बारह नंबर जो होते हैं सीएसआईआर में कितना महत्व रखते हैं ये आपको पता होगा, ठीक है। इसके अलावा डीबीटी में भी तीन नंबर का पेपर होता है, जो कि आपको हर साल एक क्वेश्चन कोलेजन का मिल रहा है, राइट। इसके अलावा एक चीज मैंने यहाँ पे आपके लिए और क्वेश्चंस को चुने हैं जो कि ICMR पॉइंट ऑफ व्यू से है, जो कि थोड़ा सा सीधा ही क्वेश्चन है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो भी मैंने अभी तक पढ़ाया, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे एक क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, और वो क्वेश्चन यहाँ पे ये पूछा गया है कि most active form of the vitamin D क्या होता है। तो मोस्ट एक्टिव फॉर्म जो कि मैंने अपने लेक्चर में बताया है वो क्या होता है, वो होता है आपका कैल्सीट्रायोल, ठीक है। तो मोस्ट एक्टिव फॉर्म जब आपसे पूछा जाएगा तो हम क्या आंसर करेंगे, कैल्सीट्रायोल करेंगे। इसके अलावा एक क्वेश्चन ये 2019 में आईसीएमआर में पूछा गया, cholesterol does not act as a precursor. Cholesterol किसका प्रिकर्सर नहीं होता है? तो हमने पूरे लेक्चर में प्रोजेस्ट्रॉन पढ़ा, ईस्ट्रोजन पढ़ा, कॉर्टिसोल पढ़ा, लेकिन हमने कार्डियोलिपिन नहीं पढ़ा। तो इसका किसका प्रिकर्सर नहीं है, कार्डियोलिपिन का नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर इसकी बात आई है तो मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ कार्डियोलिपिन के बारे में, ठीक है। कार्डियोलिपिन के बारे में मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि किसी भी तरह से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। हालांकि ये जो कार्डियोलिपिन होता है ये माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाता है, इसको याद रखिएगा, माइटोकॉन्ड्रिया में कार्डियोलिपिन पाई जाती है, ठीक है। कॉन्ड्रियोलिपिन पाया जाता है, ये एक मॉलिक्यूल होता है, ठीक है। तो इसको आप याद रखिएगा, ये माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाता है, ठीक है।
और ये क्वेश्चन हो गया। इसके बाद alpha oxidation of the fatty acid कहाँ होता है, तो ये जो होता है ये आपका पेरोक्सिसोम में होता है, ये आपको याद रखना था, मैंने रटाया था। और alpha oxidation of the fatty acid ये 2021 में भी पूछा गया, जो क्वेश्चन रिपीट हुआ, तो ये कहाँ पे होता है, पेरोक्सिसोम में होता है, ठीक है। तो इस तरह से ये आपके लिए एक आई ओपनर लेक्चर था, किस तरीके से आपको इस चैनल पे अपलोड किए जा रहे लेक्चर को आप अच्छे से देखिए, समझिए। अभी भी आपके पास 1-2 महीने का टाइम है, अच्छे से रिकॉल करिए, एक-एक लेक्चर, एक-एक बुक्स जो अवेलेबल है उनको ध्यान से पढ़िए, ठीक है। सारे क्वेश्चन इसी के आसपास से आने वाले हैं, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो अच्छा लगा होगा। बाकी ऐसे ही और लेक्चर्स के लिए अगर चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको क्या चाहिए, ठीक है। उसके अलावा भी हम जो भी हमसे बन पड़ेगा क्वेश्चंस वगैरह के सीरीज भी हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो बाकी ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेक्चर के साथ। Thank you very much.